अगर आपके पास भी है वीवो का फ़ोन या कोई भी फ़ोन, आपको यहाँ देखने को मिल रहा है data is pause the data limit, ऐसा प्रॉब्लम आ रही है आपको वीवो के फ़ोन में या किसी फ़ोन में, तो इसको ठीक कैसे करना है आइए जानते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग में जाना है, अपने फ़ोन की सेटिंग में जाइए। यहाँ पे आपको मिलेगा नेटवर्क एंड इंटरनेट, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा SIM card and mobile network, इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगी दोनों सिम। आपका जो नेट है कौन सी सिम से चलता है सिलेक्ट करिए। अगर सिम वन से चलता है तो सिम वन करिए, सिम टू से चलता है तो सिम टू करिए। मेरा सिम टू से चलता है, मैं इस पर टच करता हूँ। यहाँ पे आपको मिलेगा डेटा यूजेस, इस पर टच करें। यहाँ पे मिलेगा ये ऑप्शन, इस पर टच करें और यहाँ पे आप डेटा यूजेस बढ़ा दीजिए, डेटा वार्निंग बढ़ा दीजिए, वरना आप इसे डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं डेटा यूजेस या डेटा वार्निंग नाम से। मैं दिखा देता हूँ एक बार सर्च करके आपको। आप यहाँ पे मेन्यू बार में जाइए, आप यहाँ पे सर्च करें डेटा यूजेस या डेटा वार्निंग, तो आपको वो पेज मिल जाएगा जो हमें चाहिए। तो हम देखते हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल डेटा यूज़ आ रहा है, डेटा यूज़ ये रहा। इस पर हम टच करेंगे तो लगभग हम उसी पेज पे पहुँचेंगे, आप देख सकते हैं। सेटिंग पे जाते हैं हम फिर से। यहाँ पे आपका ये चालू होगा दोनों, अगर चालू नहीं है तो पहले चालू करें, फिर आपको मिलेगा डेटा वार्निंग, इस पर टच करें। यहाँ पे एम बी हटाएँ, जी बी करें और यहाँ पे इसे दस करें। सेट पे टच करें, डेटा लिमिट मिलेगा, इस पर टच करें, यहाँ पे इस पर टच करें, दस करें यहाँ पे और यहाँ पे जी बी करें और सेट करें। अब इन दोनों ऑप्शन को बंद करिए। तो यहाँ पे मैं इसे सेट कर देता हूँ, मेरा सही से सेट नहीं हुआ है ये, तो हो चुका है। अब इन दोनों ऑप्शन को बंद करिए, आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और आपको वो ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट करना ना भूलें।